पिछले लॉग कमिशन ने जब इसी तरह से उपीनियन मंगा था तो हमारी पार्टी ने अपने तरफ से उनको लिख कर दिया था पूरा एक उपीनियन दिया था हमने और उसमें हमने कहा था कि इस देश को यूनिफॉर्म सिविल कोट की जरूरत नहीं है वो पूरा वहाँ पर है उसके बाद लॉग कमिशन ने भी कही दिया कि अब यूनिफॉर्म सिविल कोट की देश को जरूरत नहीं है अब नया लॉग कमिशन ने फिर से एक एकसिसाइश शुरूर की है जो हम समझते हैं गहर जरूरी है और उन्होंने अपनी राय देने के लिए कहा है हमारी पार्टी जरूर अपने उपीनियन देगी उनको बना कर और जब देगी और आपसे इंशालला आप तमाम मीडिया के जिम्मदारों से हम शेयर करेंगे इन्हीं फर्म सिविल कोट की बात कर रहे हैं देश के पधान मंत्री अमेरिका में कहते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है तो फिर मनिपूर में 300 चर्चिस को जला दिया गया बताईए वो क्या है डिस्क्रिमिनेशन नहीं तो क्या है मनिपूर में एक डिजीपी जो क्रिस्टिन कम्यूनिटी के थे ट्राइबल थे उनको आप हटा दिये, वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, तो क्या है बताईए आप, खुला डिस्क्रिमिनेशन है यह, अब उपर से आप यूनिफॉर्म सिविल कोट की आप बात करते हैं, नहीं इसलिए के, वो जब इंडिया को आई थे तो परदान मंतरी ने उनका वेलकम किय कारीफ की उनकी, कई हमने जॉइन स्टेटमेंट या एग्रिमेंट्स हमने साइन किये, अब जब एक यूएस का एक्स प्रेजिडेंट भारत के तालुक से यह कह रहा है, तो फिर उस पर, तो सरकार को सोचना चाहिए, और पिर बदान मंतरी जब डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो कम्यूनिटी के हैं, वो कम से कम 25-30,000 डिस्प्लेस हो चुके हैं, अभी तक मनीपूर जल रहा है, अब तो राइट नाओ यह तो हम अब की बात कर रहे हैं आपको, मनीपूर की, तो वो डिस्क्रिमिनेशन की बहतली मिसाल है मनीपूर, परधान मंतरी जो है, सेलेक्टिव मी रखते क्या, आप थकते क्यों नहीं, तो यह तो सेलेक्टिव बात करते हैं, यह बात सही है, पदान मंतरी को भी चाहिए, कि पूरे मीडिया को बलाकर बात कर लें, और वो उनसे सवालात करेंगे, उनसे वाल स्ट्रीट जनरल के एक जनरलिस्ट ने, बड़ी बिबाकी के सा सवाल किया भारत के तालोग से, पदान मंतरी ने जवाब दिया है, वो तो वो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास कह रहे हैं उसमें, जिसको उमीद होगी पदान मंतरी से उमीद रखें, और उनका जो नौ साल का ट्राक रिकॉर्ड के होनोंने तो मुसल्मानों को politically invisible कर दिया उनोंने, completely high नहीं कोई, ना उनकी पार्टी टिकेट देती, ना उनकी पार्टी एंपावर्मेंट कर दी, और फिर खोद परदान मंतरी की सरकार ने इस साल, ministry of minorities का 40% budget कम कर दिया, यह discrimination नहीं है, तो क्या है, बताईए, प्री मेटर्स कॉलेशिप को आपने रिस्टिक कर गया, यह discrimination नहीं है, तो बताईए क्या है, मानाजाद fellowship को आपने बंद कर दिया, अब minorities जिसमें मुसल्मान भी है, वो आप fellowship PSG नहीं कर पाएंगे, यह discrimination नहीं है, तो क्या है, बताईए आप, CAA का खानून बनाया आपने, religion के नाम पर discrimination नहीं है, तो क्या है, बताईए आप, जुनेद और नसीर की हत्या की गई, राजस्तान से किड्नाप करके हरियाना में, बताईए फिर एक के discrimination नहीं है, तो क्या है, बताईए आप, मनिपुर पर ओल पार्टी मीटिंग बुलाई गई है, सरकल बनाया है, वो मीटिंग, ब्री मंत्रा ले यह union गवर्मेंट की तरफ से, यह जो initiative है, इसको कैसा देखते हैं, ने देखें, यह मीटिंग जो है, पिछले एक महीने से मनिपुर जल रहा है, आज आप ओल पार्टी की वजे से वोईलेंट शुरुआ बीजेपी की सरकार की, आपने गयर जरूरी हिमाखत की, वहाँ पर भी आप अपने हिंदुत्वा के जंडे को लागू करना चाह रहे थे, आप गयर जरूरी तोर पर वहाँ पर आप उन लोगों को ट्राइबल स्टेस देना चाहते, इनका हजार पांच हजार के खरीब हतियार लूटे जाते हैं पॉलिस अकाडेमी से, कैसे होता है सब बताईए, ये तो इनकी नाकामी है, आप आज आल पार्टी मीटिंग बला रहे हैं, आप क्या होगा आल पार्टी मीटिंग में, हम तो उम्मीद कर रहे थे कि पधान मंतरी खु कुछ सरकार के पास कोई वही नहीं है, कुछ आंसर ही नहीं उसके उपर, ना गवर्नेंस दिक रहा है महाँ पर, कुछ गवर्नेंस नहीं दिक रहा है महाँ पर, मनिपूर को छोड़ भी आ गया, जलता है जलने दो, मोडी सरकार सरासर नाकाम साभी थी मनिपूर में, इतने इतने से कहे जलता है मौनीपूर बताईए आप हैदराबाद को लोग आगे हैं वहाँ से अपने घरबार छोड़कर आप देखे एक इंगलीश अखबार की रिपोर्ट हैदराबाद को आगे वो लो जिसमें से एक तो अपना नया बना बना घर को छोड़कर आगे हो लो ब्राश्पति शासन लगना चीए मौनीपूर पैसर इस सिती को और ज्यादा करीब मनीपूर में इस सरकार ने उसको उसके हाल पर छोड़ दिया जलने दिया आपकी जिम्मेदारी है सरकार की जिम्मेदारी है केंदर सरकार की मोड़ी सरकार जिम्मेदारी थी उसको उस वाइलेंस को रोके वहाँ के ट्राइबल लोगों को आसवाशन दे के भाई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है आपसे वहाँ पर जो kristian community को target किया जा रहा है उसको रोके जो church को जलाया जा रहा है उसको रोके वहाँ पर rule of law इनी है वहाँ पर तो हत्यार root के लोग एक डुसरे को मार रहे है displacement हो रहा है लोगों का वहाँ पर नई देखे हम को तो उसमें बुलाय नहीं गया है इसलिए नहीं बुलाया गया है क्योंके नमबर वन बात यह है कि हम सच्चा ही को बयान कर देंगे दूसरी बात यह है कि उस मीटिंग में शिवसेना है शिवसेना सेकुलर हो गई है क्या उस मीटिंग में दिल्ली के मुख्यमंत्री है उनकी पार्टी ने तो आर्टिकल 370 के निकालने को जो मेरी नजर में कौसिटे बीजेपी को उस मीटिंग में निदीज कुमार है जो एंडिये बीजेपी से मिलकर पहले मुख्यमंत्री बने चीफ फिनिस्टर बने फिर गड़ बन्दन मनाया उसके बाद फिर पूद गए बीजेपी में जब गोद्रा का वाकिया हुआ तो मिदीज कुमार तो रेल मंत्री थे ना जब गुजरात में जनोसाइड और पोग्राम हो रहा था जब मिदीज कुमार तो बीजेपी के साथ थे आप अगर ये एजन्डा आपका है कि हम सिर्फ मोडी को हराएंगे या बीजेपी को हराएंगे तो फिर आपका एजन्डा क्या है बताइए चलिए कॉंग्रेस पार्टी ने तो यूए पीए का जब अमेंटमेंट अमिट साल आए थे 2019 में उन्हें सपोर्ट किया उसको और जो अंग्रेजी में कहते हैं ना कि इस पोलिटिकल लीडर्स हैव एरोगेटेड देमसल्ड इस राइड तो हू तू कॉल सेकुलर अन हू तू कॉल कमुनल आपका ट्रैक रिकॉर्ट क्या है NCP में अजीद पावार और देवंदर फटनविश सुबासुबा मुक्यमंत्री और डिप्टी सीम बन गए क्या है उसमें बताईए कौन सा जंडा है आपका क्या करेंगे आप बताईए आपके बिहार में नितीज कुमार के होम डिस्टिक में एक सौ साला मदर से को जला दिया गया आप वहाँ पर नहीं जाते हैं देश के पूरे लोगों को बलाते हैं वहाँ पर अपोजिशन लिडर्स को आप में हमारी भी कोषिश होगी मगर आप आप इन लोगों के ट्राक रिकॉर्ड क्या है कांगरेस गोलती के नहीं हम सबसे आगे रहेंगे निदीश कुमार खाब देख रहे हैं कि मैं पदान मंत्री बन जाओंगा दूसरे लोग सबसब अपने अपने खाबों को देख रहे हैं हम लोग अपने अपने बात कर रहे हैं पर आप ये आप ने तो किया ना आप महागट आप मुखे आप जो गुद्रा के उफ़त आप रेलवे मंत्री थे गुज्रा जलता रहा आप बीजेपी के साथ थे फिर आप मुखे मंत्री बन गे निदीश कुमार साथ फिर महागंडन महागटबंदन बनाया फिर मुखे मंत्री बने फिर आप चले गए फिर आप वापिस आए दिली के मुखे मंत्री तो 370 में बीजेपी को उपन सुपोर्ट करे आज रो रहे हैं पुरे देश में के बीजेपी ने ओर्डिनेंस जारी करके आप मेरे एक्तियारा चीन लिए वह आप तो 370 का सुपोर्ट करे थे आप बात करते हैं कमुनल सेकुलरिजम की और वहाँ पर शिफ सिना के साथ आप अलायंस करके मुखे मुखे मुंत्री बनाते हैं उनको उद्व ठाकरे को और शिफ सिना वहाँ पर है मम्ता बेनर जी है जो कहीती है कि मेरा गोतरा सबसे बड़ा है आप कमुनलिजम से मुखाबला करेंगे इस तरह से आप नहीं बुलाई सर्थ नहीं नहीं हमको इसलिए नहीं बुलाई क्योंकि हम सच्चाई को बयान करते हैं और वहाँ पर ये जितने भी लोग हैं जितने भी नेता वहाँ पर हैं ये तीन चीजों को नहीं चाहते कि इंक्लूडिंग बीजेपी कि मुस्लिम दलित और आदिवासियों का पुलिटिकल एमपावर्मेंट हो चाहिए लोग हो या बीजेपी तो कभी नहीं चाहेंगे तो कि मुसल्मान दलित और आदिवासियों को पुलिटिकल एमपावर्मेंट हो अब ये दो पॉजिशन पार्टी से आप भी ऑपॉजिशन पार्टी है अब कि चीफ है तो आप कैसा दिए इनको विजेपी क्या विजेन है भूली आप ये विजरने आपको आप ये विजरन को लग जाएगे देश के सामें पनी आप आप구만 Gentile जाएगे मालूम आपको लेकर जाएगे अगार आप जो कह रहे आउनका विजन है इसको विजन पोलेंगे आप आपका विजन क्या है आपका अजंडा क्या है कैसा होगा यह I don't know You see we don't want Mr. Narendra Modi to again become the Prime Minister of this great country of ours in 2024 And for that we definitely will be using our whatever efforts which are there But this particular meeting which is being held today in Patna What is the track record of all these political leaders who have assembled over there Isn't it right that because of Congress BJP came back into power twice Isn't it right to say that Mr. Nathish Kumar was the Railway Minister when BJP when the Gujarat genocide and program happened He became Chief Minister because of alliance with BJP He left BJP from Mahakart Bandhan became the Chief Minister again, left them, joined BJP Now again he has left them Thirdly, Shuf Sena Has Shuf Sena become a secular party? That Shuf Sena where Mr. Hudav Thakere as a Chief Minister stood up in the Maharashtra Assembly and said that Yes, we are proud of demolishing Bapri Masjid Mr. the Chief Minister of Delhi supported BJP when in the Lok Sabha and Rajya Sabha when Article 370 was removed in an unconstitutional way What is this? Mr. Nathish Kumar as a Chief Minister could not visit his own home district when communal riot happened And a hundred year old madrasah was burned down. He could not go over there So we don't know They are doing it. Let us see what happens in the future I can only say I am reminded of this Urdu share that With time to see what happens in the future And this year is the population of India Dekhase, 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 Dekhase मोटी ये चाते हैं कि चेहरे सामpower में आ जाएmother मैं ये वर सब गान देक्र रूंगा हमं ये Tá को लेकर आएंगे बीजेबी को फाइदा हो जाएगा चहरा होना चाहिए बेरोजगारी का चहरा होना चाहिए मॉब लिंचिंग का चहरा होना चाहिए इंफलेशन का चहरा होना चाहिए जीडीपी का जो गिर रहा है महिंगाई जो बढ़ रही है यह यह चहरे होने चाहिए य रॉयल किट्स हाइ स्कूल इंग्लिश मीडिया में तुल्बा को अस्री उलूम के साथ साथ दीनी उलूम और उर्दू से वाकिप किया जाता है करिस्पॉंडिन्ट स्कूल अब्दुल इंग्लिश रिटायर प्रिंसिपल गवर्नमेंट डायर कोलेज के मताबिक स्कूल में माहर वो तर्बियत याफ्ता असाथिजा की ख़दमात हासल की जाती है और कुशादा क्लास डूम्स और प्लेगराउंड की सहूलत भी हासल है स्सी में सत फीसद नतायच खल्ब शहर न्यू टाउं में होने की वज़े से तुल्बा की आमद वो रफ्त के लिए भी ये स्कूल काफी सहूलत बख्षे प्रिंसिपल्स नाजिमा सुल्ताना ने कहा कि बच्चों को अस्टी वम्यारी तालीम के लिए और रोशन तालीम मुस्तक्बिल के लिए रॉयल किट्स हाई स्कूल में आज ही दाखिला करवाएं